दोस्तों Realme twelve series में काफी सारे स्मार्टफोन्स इंडियन मार्केट में लॉन्च हो चुका है और आज हम unboxing करने वाले हैं Realme twelve plus, जो दोस्तों हमारे पास एक रिटेल यूनिट है और ये यूनिट आपको दुकान में और ऑनलाइन में देखने मिलने वाला है। आज हम करेंगे इसकी फुल unboxing और आपको आखिर में ही बताऊंगा क्या सच में आपको Realme twelve plus को लेना चाहिए कि नहीं। तो चलिए फटाफट आरंभ करते हैं।
दोस्तों ये रहा हमारे पास बॉक्स Realme twelve plus का और टिपिकल वही पीला कलर का बॉक्स इसमें दिया गया है, जहां पर पीछे में आपको एम आर पी देखने मिलेंगी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ पर। दोस्तों हमने इसे परचेस किया है बस ट्वेंटी टू थाउजेंड में, eight G B RAM, two fifty six G B का स्टोरेज और एक और वेरिएंट है इसका बीस हज़ार में, जहां पर मिलेगा आपको एट जी बी का रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज। करते हैं फटाफट बॉक्स की अनबॉक्स, जहां पर सबसे पहले आपको एक और बॉक्स देखने मिलेगा और जैसा कि हमें पता है कि इसके अंदर क्या होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, इसके अंदर आपको मिलेगा सिम इजेक्टर टूल, कुछ सेफ्टी गाइड और कुछ यहाँ पर मैनुअल वगैरह दिया गया है। साथ में एक और चीज़ मिलेगा जो कि है इसका ट्रांसपेरेंट टी पी यू केस, जो करेगा आपके फ़ोन को प्रोटेक्ट। ये रहा हमारा स्मार्टफोन जिसे हम फिलहाल साइड में रखते हैं और अंदर की कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे मिलेगा आपको चार्जर जो कि है सिक्सटी सेवन वोट का एक सुपर वुक चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिलेगा। केबल की बात करें तो U S B to type C cable मिलेगा और type C to type C तो अभी मिलने वाला नहीं है आप लोगों को, वो तो हमें बहुत ही बाद देखने मिलेगा, पर अभी हमें U S B to type C के साथ ही चलना पड़ेगा। तो ये रहा हमारा बॉक्स कंटेंट वगैरह और अभी हम करते हैं इन सबको साइड में और बढ़ते हैं स्मार्टफोन की तरफ। दोस्तों ये रहा हमारे पास स्मार्टफोन जो कि है नेविगेटर वीक कलर का और इसमें आपको एक और कलर मिलेगा जो कि है प्योनीर ग्रीन कलर का, मतलब जो नाम वगैरह वो काफ़ी चेंज कर दिया है। और ये इसका फर्स्ट लुक और डिज़ाइनिंग, और अगर इसकी फर्स्ट लुक और डिज़ाइनिंग की बात करें तो चेंजेस तो काफ़ी की है अगर हम Realme eleven से कंपेयर करें, क्योंकि Realme eleven का जो कैमरा था वो साइड में था, अब सेंटर में हो गया है। देखने में लगभग Realme eleven Pro Plus का जैसा लग रहा है, लेकिन डिज़ाइनिंग बोल सकते हैं कि थोड़ा सा यहाँ पर चेंज करने का कोशिश किया गया है जो कि देखने में अच्छा लग रहा है। फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो राइट साइड में मिलेगा आपको वॉल्यूम रकर की और पावर बटन। ऊपर में दिया गया थ्री पॉइंट फाइव का ऑडियो जैक, दोस्तों काफ़ी बड़ी बात है, सेकेंडरी माइक और स्पीकर भी आपको देखने मिलेगा। ये चीज़ काफ़ी बड़ी बात है कि आपको थ्री पॉइंट फाइव एम का ऑडियो जैक Realme इस बार आपको दे रहा है। राइट साइड पूरा खाली है, पूरा फ्लैट दिया गया है। नीचे में मिलेगा आपको SIM ejector point, primary mic, type C port और स्पीकर ग्रिल, और पूरा एक फ्लैट डिजाइनिंग आपको यहाँ पर देखने मिलेगा। फ्रंट और बैक पूरा फ्लैट दिया गया है। अब चलिए करते हैं फ़ोन को फटाफट बूट और देखते हैं कि अंदर में Realme हमें क्या क्या चीज़ें दे रहा है। दोस्तों फ़ोन हो चुका है हमारा फुल्ली बूट। सबसे पहले हम बात करें डिस्प्ले को लेकर तो डिस्प्ले यहाँ पर आपको पूरा एक फ्लैट डिस्प्ले देखने मिलेगा, जहाँ पर इसमें six point six seven inches का फुल एच डी प्लस का एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ। एट बीट डिस्प्ले देखने मिलेगा आपको, ट्वेल्व हंड्रेड निट्स का ब्राइटनेस मिलेगा और टू थाउजेंड निट्स का पीक ब्राइटनेस आपको देखने मिलेगा। डिस्प्ले ओवरऑल यहाँ पर देखने में काफ़ी ह्यूज डिस्प्ले दिया गया है, चिंग वगैरह का काफ़ी कम है इसमें, पंच होल भी काफ़ी छोटा है और डिस्प्ले यहाँ पर पूरा फ्लैट मिलेगा और एमोलेड डिस्प्ले दिया गया इस प्राइसिंग में। ये चीज़ Realme ने काफ़ी अच्छा काम किया और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो गेमिंग वगैरह खेलेंगे दिक्कत नहीं मिलेगा। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो कलर वगैरह पूरा उभर के आने वाला है। और एक चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा वो है ट्वेल्व हंड्रेड निट्स का ब्राइटनेस, तो धूप में भी आपको काफ़ी आराम से दिखाई देगा, कोई भी दिक्कत वगैरह नहीं मिलने वाला है।
डिज़ाइनिंग की बात करें तो डिज़ाइनिंग वाइज भी फ़ोन देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है। पीछे में भी आपको पूरा फ्लैट डिज़ाइनिंग देखने मिलेगा। यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर फेसिंग कैमरा देखने मिलने वाला है, realme का ब्रांडिंग है और पीछे में यहाँ पर वीगन लेदर यूज़ किया गया है और बीच में सेंटर में आपको एक स्ट्रिप देखने मिलेगा और realme का ब्रांडिंग भी दिया गया है। और लुक वाइज फ़ोन देखने में काफ़ी सुंदर है और लुक वाइज में हम बोल सकते हैं कि इस बार realme eleven से अगर कंपेयर करें तो काफ़ी चेंज किया है और फर्स्ट लुक और डिज़ाइनिंग काफ़ी अच्छा लग रहा है और डिस्प्ले डिज़ाइनिंग दोनों ही मुझे काफ़ी सुंदर लगा। कॉर्नर वाइज भी पूरा यहाँ पर फ्लैट दिया गया, पूरा एकदम एजेस कॉर्नर आपको देखने मिलेगा। तो ग्रिप काफ़ी अच्छा बनेगा फ़ोन का, अगर हाथ से आपका फ़ोन गिरेगा नहीं बिल्कुल भी। कैमरा वगैरह की बात करें तो कैमरा यहाँ पर पीछे में तीन कैमरा आपको देखने मिलेगा। प्राइमरी कैमरा है पचास मेगापिक्सल का, जहाँ पर सोनी का ओ I S sensor देखने मिलेगा। सेकंड कैमरा दिया गया एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड के लिए और थर्ड कैमरा टू मेगापिक्सल का मैक्रो के लिए और फ्रंट कैमरा मिलेगा आपको सोलह मेगापिक्सल का। तो कैमरा वाइज भी यहाँ पर काफ़ी इंप्रूव्ड है और बोल सकते हैं कि इस प्राइसिंग में आपको ओ I S sensor दे रहा है। अब चलिए लेते हैं हम कुछ कुछ सैम्पल्स और आपको दिखाते हैं कि कैमरा क्वालिटी कैसी है इसकी। और अगर अल्ट्रा वाइड दिखाते हैं तो ये इसका अल्ट्रा वाइड शॉट है और इसका यहाँ पर दिया गया है थ्री एक्स जूम, तो जूम में भी काफ़ी क्लियर कैमरा ले रहा है ये। ये इसका पोर्ट्रेट है, पोर्ट्रेट में भी कुछ कुछ शॉट्स हम लेते हैं और दिखाते हैं इसका ब्लरनेस कैसा काम कर रहा है। और पोर्ट्रेट में भी आप जूम कर सकते हैं, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छा है कि पोर्ट्रेट में आप जूम करके ले सकते हैं। साथ में यहाँ पर प्रो मोड भी दिया गया है, प्रो मोड दिया गया है, पेनोरमा मोड दिया गया है, मैक्रो मोड दिया गया है, मतलब मैक्रो का भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो चलिए मैक्रो का कुछ फोटोज़ लेते हैं हम और देखते हैं कि मैक्रो सेंसर कैसा दिया गया है। तो यहाँ पर मेरे पास एक जेल का है जहाँ पर बहुत छोटे से अक्षर में लिखा गया है और मैक्रो सेंसर तो काफ़ी अच्छे से डिटेक्ट कर रहा है और मैक्रो का भी कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर रियर कैमरा तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है और रियर कैमरा भी यहाँ और हम कुछ फोटोज़ लेते हैं पोर्ट्रेट में, नॉर्मल में कुछ कुछ फोटोज़ हम लेते हैं। और ये अल्ट्रा वाइड है, अल्ट्रा वाइड का एंगल मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी अच्छे से एंगल को कवर कर ले रहा है। और भी हम कुछ फोटोज़ लेते हैं। और अगर फ्रंट कैमरा की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है सोलह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और लेते हैं कुछ सेल्फीज हम। ये एक नॉर्मल फोटोज़ में लिया है और एक हम लेते हैं पोर्ट्रेट में। दोनों में कंपेयर करेंगे कि कौन सा इसका फोटो अच्छा है। सैम्पल्स वगैरह की बात करें तो कैमरा का क्लियरिटी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये दोस्तों इसका प्राइमरी कैमरा है पचास मेगापिक्सल का और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्लियरिटी कितनी अच्छी है, जूम करने से बिल्कुल भी नहीं फट रहा, यहाँ तक कि बॉक्स के कॉर्नर में कुछ लिखा गया है एकदम क्लियर मैं पढ़ पा रहा हूँ। ये इसका अल्ट्रा वाइड सेंसर है। कलर कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं ग्रीन कलर येलो कलर पूरा उभर के आ रहा है। जूम करके मैंने फोटो लिया है वो भी बिल्कुल नहीं फट रहा है और कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। ये इसका पोर्ट्रेट शॉट है, काफ़ी अच्छे से ब्लर कर रहा है बैकग्राउंड को और यहाँ पर जूम करके भी मैंने फोटो लिया है, काफ़ी अच्छे से ब्लर कर रहा है। मैक्रो शॉट आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से पढ़ पा रहे हैं कि अंदर में क्या लिखा गया है। तो मैक्रो शॉट सेंसर भी काफ़ी अच्छा दिया गया है और बोल सकते हैं कि प्राइसिंग वाइज मैक्रो कैमरा भी काफ़ी अच्छा है। और ये भी देख देख सकते हैं आप, ये भी इसका पोर्ट्रेट शॉट है और कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी सुंदर है, कलर वगैरह काफ़ी उभर के आ रहा है इस पर, तो ये चीज़ मैं बोलूँगा। और डिटेलिंग भी आप देख सकते हैं कि जो जो यहाँ पर टेक्स्ट वगैरह लिखा गया है वो आप एकदम अच्छे से पढ़ पा रहे हैं। फ्रंट कैमरा सोलह मेगापिक्सल का और मेगापिक्सल वाइज कैमरा काफ़ी अच्छा है, दाढ़ी वगैरह अच्छे से देख पा रहा हूँ मैं और डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है।
एजेस वगैरह आप अच्छे से पढ़ पाएंगे और पोर्ट्रेट भी काफ़ी अच्छे से ले रहा है। तो ओवरऑल प्राइसिंग वाइज यहाँ पर Realme ने कैमरा में काफ़ी इंप्रूव किया है और अगर Realme eleven से कंपेयर करें तो उस हिसाब से तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको अच्छा कैमरा देखने मिलने वाला है। सेटिंग्स की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं कि अंदर में Realme हमें क्या क्या दे रहा है। तो यहाँ पर मिलेगा Realme U I five point zero और साथ में यहाँ पर टू फिफ्टी सिक्स का स्टोरेज दिया गया है, फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, आठ जी बी का रैम है, चार जी बी का वर्चुअल रैम है और यहाँ पर कैमरा का स्पेसिफिकेशन दिया गया है और एंड्रॉइड वर्जन फोर्टीन मिलेगा out of the box. Processor की बात करें MediaTek Dimensity seven zero five zero. दोस्तों यहाँ पर L P D D R four X का रैम टाइप मिलेगा, U F S three point one का स्टोरेज टाइप मिलेगा। और अगर एंटूटू स्कोर की बात करें तो लगभग छः लाख का एंटूटू स्कोर दिया गया है। तो गेमिंग वगैरह आप खेल सकते हैं, मीडियम ग्राफिक्स में गेमिंग खेल पाएंगे, गेमिंग में ऐसा कोई सच आपको दिक्कत नहीं मिलेगा। और वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है तो गेमिंग में स्मूथनेस मिलेगा। लेकिन वही है कि ये गेमिंग फ़ोन नहीं है तो नॉर्मल ही गेमिंग कर पाएंगे, हाई एंड गेमिंग के लिए फ़ोन नहीं है, पर ओवरऑल फ़ोन काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर मिलेगा आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट और फेस लॉक, क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट काफ़ी स्मूथ और काफ़ी एक्यूरेट काम कर रहा है। बस आप टच कीजिए और फ़ोन आपका अनलॉक, तो काफ़ी स्मूथ और काफ़ी एक्यूरेट है। और अगर आपका डिस्प्ले ऑफ रहेगा तब भी वो ऑटोमेटिक आपको सेंसर डिटेक्ट कर लेगा। तो फिंगरप्रिंट में आपको कोई दिक्कत नहीं मिलेगा। फेस लॉक बस कैमरा के सामने फेस को लाइए और फ़ोन आपका झटक से खुल जाएगा। मतलब सिक्योरिटी के मामले में इस बार Realme ने काफ़ी अच्छा काम किया है और सिक्योरिटी में आपको दिक्कत नहीं मिलने वाला है। बाकी अगर बात करें इसकी बैटरी और चार्जर के बारे में तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल रही है आपको बॉक्स के अंदर। और अगर चार्जर की बात करें तो बॉक्स के अंदर ही आपको मिलेगा सिक्सटी सेवन what का चार्जर। जी हाँ दोस्तों, ये एक सुपर वुक चार्जर है जो कि आपको एकदम फास्ट चार्ज कर देगा फ़ोन को और सिक्सटी सेवन what का चार्जर दिया गया है। दोस्तों यही है ओवरऑल Realme twelve plus के बारे में, जहां पर दो वेरिएंट मिलेगा, आठ जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज जिसका प्राइसिंग है बीस हज़ार और आठ जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी का स्टोरेज जिसका प्राइसिंग है बाईस हज़ार। दोस्तों प्राइसिंग वाइज प्राइसिंग वाइज अगर मैं इस फ़ोन की स्पेसिफिकेशंस की बात करूँ तो फ़ोन मुझे बोल सकते हैं कि प्राइसिंग वाइज काफ़ी अच्छा लगा, डिस्प्ले मुझे काफ़ी अच्छा लगा, डुअल स्टूडियो स्पीकर दिया गया है, थ्री पॉइंट फाइव का ऑडियो जैक मिलेगा आपको, सिक्सटी सेवन what का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिलेगा, कैमरा मुझे काफ़ी सुंदर लगा, कैमरा में आपको दिक्कत नहीं मिलेगा, डिस्प्ले में एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है और चिपसेट भी बोल सकते हैं कि प्राइसिंग वाइज ठीक ठाक चिपसेट दिया गया है। तो अगर मैं आपको रिकमेंड करूँ तो Realme twelve plus आप ले सकते हैं। प्राइसिंग वाइज अगर आपका बजट बीस हज़ार का लगभग है तो ये फ़ोन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। बाकी दोस्तों इस फ़ोन के रिगार्डिंग आपका क्या डाउट है, आपका क्या सजेशन है, कमेंट करके जरूर बताइएगा। स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन, प्राइसिंग कैसी लगी, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, कोई भी सवाल आपको कमेंट कर सकते हैं और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड जय हिंद।